Hello everyone, welcome to star IQ. मेरा नाम है सुनील और आज इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं 12 दिसंबर 2020 के नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर। बढ़ते हैं आगे। अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे telegram channel star IQ PDF को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आज का पहला सवाल हमारा होगा कि हाल ही में किस बैंक ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना की शुरुआत की है? तो आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना जो है ये शुरू की है बैंक ऑफ बड़ौदा ने, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। बैंक ऑफ बड़ौदा ने अभी हाल ही में बड़ौदा गोल्ड लोन के तहत आत्मनिर्भर महिला योजना की शुरुआत की है। इस योजना का उद्देश्य क्या है सर? इसका उद्देश्य है कि भारत की आत्मनिर्भर महिला को लक्षित करना, उनको टारगेट करना। बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जो किसी पे डिपेंड नहीं है और इस योजना के तहत बैंक महिलाओं को 0.50% की रियायत पर ऋण उपलब्ध करवाएगा। गोल्ड लोन स्कीम के तहत बैंक एग्री गोल्ड लोन 0.25% रियायत और रिटेल ऋण जो है 0.50% की रियायत पर देने वाला है। अब बैंक ऑफ बड़ौदा जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? अलकपुरी वडोदरा के अंदर है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 20 जुलाई 1908 को जो है इस बैंक की स्थापना हुई थी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा होगा कि विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2021 निम्न में से कहां पे आयोजित किया जाएगा? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2021 जो है ये आयोजित किया जाएगा सिंगापुर में, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। विश्व आर्थिक मंच ने अपनी 2021 की वार्षिक बैठक सिंगापुर में आयोजित करने का फैसला किया। इससे पहले जो है वो स्विट्जरलैंड में 13 से 16 मई 2021 के दौरान आयोजित करने के लिए निर्धारित किया गया था, लेकिन स्विट्जरलैंड से वार्षिक फॉर्म को स्थानांतरित कर दिया गया है, ट्रांसफर कर दिया गया है। और अब जो है क्यों किया गया है? क्योंकि यूरोप में बढ़ती कोविड नाइन्टीन महामारी को देखते हुए साल 1971 के स्थापना के बाद यह दूसरा ऐसा मौका है जब फॉर्म को स्विट्जरलैंड के बाहर जो है आयोजित करना पड़ रहा है अपनी बैठक को। और सिंगापुर की बात करते हैं तो सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी है, डायलिंग कोड प्लस सिक्स फाइव है, एरिया जो है सेवन ट्वेंटी एट स्क्वायर किलोमीटर है, करेंसी सिंगापुरी डॉलर है, पॉपुलेशन 56.4 लाख है। विश्व स्क्वैश फेडरेशन के अध्यक्ष के रूप में निम्नलिखित में से किसे चुना गया है? तो विश्व squash federation, world squash federation के अध्यक्ष के रूप में जेना वॉल्ड्रिज को चुना गया है, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही होंगी। ठीक है, वे उन्नीस सौ सतासठ के 1967 में स्थापित फेडरेशन की 10वीं जो है वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन की अध्यक्ष होगी। न्यूजीलैंड के सूसी सिमकॉक के बाद अध्यक्ष बनने वाली दूसरी महिला है और फ्रांस के नवनिर्मितमान अध्यक्ष जैक्स फॉन्टेन की जगह लेगी और वे इससे पहले 2013 से 19 के दौरान यूरोपीय स्क्वैश फेडरेशन के अध्यक्ष के रूप में छह साल तक काम कर चुकी हैं ये। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि मानवाधिकार दिवस 2020 का थीम क्या था। मैंने आपको बताया था कि 10 दिसंबर को जो है वर्ल्ड ह्यूमन राइट डे मनाया जाता है। इस दिन नोबेल प्राइज भी दिए जाते हैं। इस बार इसका थीम था फिर से बेहतर मानवाधिकारों के लिए खड़े हो जाओ, यानी कि ए ऑप्शन जो था इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। फिर से बेहतर मानवाधिकारों के लिए खड़े हो जाओ। लोगों का ध्यान मानवाधिकारों की तरफ आकर्षित करने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने जो है 1950 के अंदर 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस के रूप में इसे घोषित किया था। इस साल मानवाधिकार दिवस का विषय फिर से बेहतर मानव अधिकारों के लिए खड़े हो जाओ, ये थीम था। और ये विषय, ये थीम कोरोना महामारी को मद्देनजर रखते हुए ही बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं तो खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने संन्यास ले चुके खिलाड़ियों को रोजगार मुहैया करवाने के लिए कितने खेलो इंडिया केंद्र जो है वो खोलेगी? तो तकरीबन 1000 खेलो इंडिया केंद्र जो है उनकी स्थापना की जाएगी जिन भी खिलाड़ियों ने खेलों से संन्यास ले लिया है। खेलो इंडिया कार्यक्रम साल 2018 में शुरू किया गया था। इसे भारत में खेल संस्कृति को बेहतर बनाने के लिए लॉन्च किया गया था। खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा है जब खिलाड़ी परेशानी में होता है तो इसे भावी पीढ़ियां जो है वो हतोत्साहित होती है, ठीक है। इसी वजह से 1000 खेलो इंडिया केंद्र खोलेगी केंद्र सरकार की तरफ से। वॉलमार्ट ने किस देश में वर्ष 2027 तक 10 अरब डॉलर का निर्यात करने की घोषणा की है? तो वॉलमार्ट ने अपने ही देश यानी कि इंडिया के अंदर 2027 तक जो है 10 अरब डॉलर निर्यात करने की घोषणा की है, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और वैश्विक बाजारों में मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में विकसित करने की सरकार की नीति के समर्थन में वॉलमार्ट ने ये बेसिकली घोषणा की है। वॉलमार्ट के सीईओ का नाम क्या है? एमसी मिलन है और इसके फाउंडर का नाम सैम वॉल्टन था। और बात करते हैं इसकी स्थापना हुई कब थी? 2 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को। वॉलमार्ट ने इंडिया के अंदर फ्लिपकार्ट को भी एक्वायर कर रखा है, वो बात भी आप याद रख सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस इंटरनेशनल माउंटेन डे कब मनाते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये हर साल 11 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। इसका सीधा सा उद्देश्य है कि पहाड़ों के संरक्षण और उनकी समृद्धि जैव विविधता के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। इस दिन पर्यावरण में पहाड़ों की भूमिका और उसके जीवन पर प्रभाव जो है इसको समझने के लिए लोगों को जागरूक किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसे 2002 को जो है हर साल 2002 से मतलब हर साल जो है मनाने का कहा था कि हर साल अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया जाएगा, मतलब 2002 से कहा था, पहली बार मनाया कब गया था? 2003 के अंदर मनाया गया था इसे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय मूल की किस सांसद को कांग्रेसनल प्रोग्रेसिव कॉकस, जिसको सीपीसी की अध्यक्ष के तौर पे चुना गया है, इनका नाम है प्रमिला जयपाल। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है। और सीपीसी अध्यक्ष के तौर पे चुने जाने वाली जयपाल अमेरिका के 117वीं कांग्रेस के सबसे ताकतवर सांसदों में से होगी। अमेरिका में यह पद प्रभावी और अनुभवी सांसद को ही दिया जाता है। उन्होंने इस अवसर पर कहा कि सीपीसी रंग भेद को खत्म करके गरीबी और असमानता को मिटाने जैसे काम को प्रमुखता देगा और देश में परिवर्तन लाने का भी काम किया जाएगा। टाइम मैगजीन में अमेरिका के प्रेसिडेंट इलेक्ट जो बाइडेन और किसे अमेरिकी इतिहास में बदलाव लाने के लिए पॉलिटिक्स कैटेगरी में खिताब दिया गया है, इनका नाम है कमला हैरिस। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Time magazine of the year का इन्हें अवार्ड मिला है, पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है इन्हें कमला हैरिस को, और जो बाइडेन को कवर पेज पे जगह दी है इस बार टाइम मैगजीन ने, जबकि दोनों को अमेरिकी इतिहास में बदलाव लाने के लिए पॉलिटिक्स कैटेगरी में खिताब भी दिया गया है। तो one of the most most important question. अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने अपने किस मून मिशन के लिए भारतवंशी राजा जॉन वुरपुत्तूर चारी को चुना है? राजा जॉन वुरपुत्तूर चारी को चुना है, कौन से मिशन के लिए चुना है? मून मिशन 2024 के लिए, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। नासा ने मिशन के लिए चारी समेत 18 एस्ट्रोनॉट के नामों की घोषणा की है। 43 साल के राजा जॉन वुरपुत्तूर चारी अमेरिकी एयरफोर्स में कर्नल भी रह चुके हैं, जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं ये। चलिए इसी के साथ तो ये लेक्चर समाप्त होता है। कल फिर हाजिर होता हूं लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, अपना ख्याल जरूर रखिएगा।